So good morning guys, और current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है देखिए, और हाँ ये हम वापस से पुराने फॉर्मेट से इसको पढ़ रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं ये, इसका कारण मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी स्टार्ट करते हैं पहले कि जो हमारे जो पर्यावरण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने किस नाम से मानव हाथी संघर्ष पर राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया था? तो आंसर होगा सुरक्षा। फिर किस राज्य सरकार ने इंदिरा वन मितान योजना शुरू की? तो ये शुरू की थी छत्तीसगढ़ सरकार ने। तो इसमें वनवासियों के विकास के लिए कार्य किए जाएंगे इस योजना के अंतर्गत। एक इंदिरा रसोई योजना भी आपने सुनी होगी, वो Rajasthan ने शुरू की थी, जिसमें जरूरतमंद गरीब लोगों को आठ रुपए में भोजन दिया जाता है। फिर एक किस आईआईटी ने स्वदेशी बीज गेंद विकसित किया? तो आईआईटी कानपुर ने। बीज गेंद मतलब सीड बॉल्स, मतलब आपने ये सीड बॉल्स एक जगह डाल दिए तो फिर आपको वहां पे पानी वगैरह खाद वगैरह डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिना गड्ढे खोदे पौधे उग जाएंगे। फिर है विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाते हैं? दस अगस्त को मनाते हैं। इसकी थीम थी बायोफ्यूल्स टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। फिर है ट्रैफिक सिग्नल्स पर महिला की आकृति लगाने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा मुंबई। फिर है शहरी क्षेत्र में वन भूमि अधिकार प्रमाण पत्र देने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो ये बना छत्तीसगढ़। और हाँ गाइस, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस और पाएं अंकुश लांबा, आशीष अरोड़ा, निमिषा बंसल और इंडिया के और भी Top educators एक ही प्लेटफॉर्म पर। देखो आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप Bank Exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस opportunity का लाभ उठाने का। और देखिए जितने भी अपकमिंग बैचेज हैं उनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जल्दी प्लस सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ा दी जाएगी। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा code इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? CRACKEXAM10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट discount मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर making sense of Indian democracy नाम की बुक को किसने लिखा? तो ये लिखा योगेंद्र यादव ने। फिर बताओ, भारत में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए कितनी रक्षा वस्तुओं के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया? तो आंसर होगा 101। रक्षा मंत्री हमारे हैं राजनाथ सिंह जी, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है लखनऊ। फिर है प्रधानमंत्री जी के द्वारा भारत को कचरा मुक्त बनाने के लिए शुरू किए गए विशेष अभियान का नाम बताओ, गंदगी मुक्त भारत। फिर है किस राज्य में देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन पार्क स्थापित किया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। बढ़ते हैं आगे। फिर है टाइम मैगजीन्स की सौ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ 2020 सूची में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय फिल्म स्टार कौन है? आयुष्मान खुराना है। और वैसे तो इसमें और भी भारतीय हैं, जैसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गूगल के सीईओ सुंदर पिचई, डॉक्टर रविंद्र गुप्ता और बिल्किस बानो। लेकिन आपसे पूछा जा रहा है एकमात्र भारतीय फिल्म स्टार, तो फिल्म स्टार तो आयुष्मान खुराना ही है। फिर है नो मास्क नो सर्विस अभियान, ये कहाँ पे शुरू हुआ? Rajasthan के जोधपुर में ये शुरू हुआ था। तो एक तरह का जागरूकता अभियान है ये। फिर है वर्ल्ड मैरीटाइम डे, विश्व समुद्री दिवस। देखो ये मनाया जाता है सितंबर के लास्ट थर्सडे को, तो 2020 की बात करेंगे तो ये हमने 24 सितंबर को मनाया था। इसकी थीम थी sustainable shipping for a sustainable planet. एक नेशनल मैरीटाइम डे भी होता है, वो हम 5 अप्रैल को मनाते हैं हर साल। फिर है एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? सोनू सूद बने। ये जो एसर है ना, ये ताइवान की कंपनी है, लैपटॉप आते हैं इसके। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की क्षेत्रीय एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा खुशी चिंदालिया को, गुजरात से हैं ये। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की नेशनल गुडविल एम्बेसडर हैं दिया मिर्जा, जिनका कार्यकाल 2022 तक बढ़ाया गया था। फिर है Punjab and Maharashtra cooperative bank का नया प्रशासक एडमिनिस्ट्रेटर किसे नियुक्त किया गया? ए के दीक्षित को। फिर बताओ लड़ाकू राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट कौन बनी? तो आंसर होगा शिवांगी सिंह। फिर है मोक्ष कलश योजना 2020 किस राज्य सरकार ने लॉन्च की थी? Rajasthan सरकार ने। फिर है रेल राज्य मंत्री का निधन हो गया, नाम बताओ उनका, सुरेश अंगड़ी उनका नाम था। फिर है किस राज्य में देश का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट की स्थापना की जाएगी? कहाँ पे? तमिलनाडु के थुत्तुकुड़ी में। और पहला है आपका आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में, मतलब यहाँ से रॉकेट वगैरह लॉन्च किए जाते हैं। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के current affairs को रिवाइज करते हैं। फिर बताओ किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रगान को हम कहते हैं एडवांस ऑस्ट्रेलिया फेयर। तो इसमें जो सेकंड लाइन थी वो थी for we are young and free.
तो यहाँ पे जो यंग है ना उसको बदल के वन कर दिया, यंग की जगह वन कर दिया, और ये लाइन क्या हो गई बदल करके, for we are one and free. Hindi में मैं आपको बताऊं तो पहले ये लाइन थी, लाइन का मतलब था हम युवा और स्वतंत्र हैं, तो युवा की जगह एक कर दिया तो क्या बन गया, हम एक हैं और स्वतंत्र हैं। ऑस्ट्रेलिया ने किया ऐसा। ऑस्ट्रेलिया कैपिटल कैनबेरा है, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन। फिर एनसीसी के डायरेक्टर जनरल कौन बन गए? तरुण कुमार बन गए। एनसीसी मतलब नेशनल कैडेट कॉर्प। और अभी सीआईएसएफ के भी डायरेक्टर जनरल बने थे नए, सुबोध कुमार जायसवाल उनका नाम है। फिर है किस भारतीय को Mother Teresa memorial award for social justice 2020 से सम्मानित किया गया? तीन भारतीय मैंने आपको नाम बताए थे, डॉक्टर प्रदीप कुमार, संजय पांडे और केरल की हेल्थ मिनिस्टर के के शैलजा। और ये जो सम्मान है, ये अवार्ड है, ये दिया जाता है हारमोनी फाउंडेशन के द्वारा। फिर वहाना मास्टर क्लास नाम की बुक को किसने लिखा? अल्फ्रेडो कोविल्ली ने। फिर बताओ उत्तराखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बन गए? राघवेंद्र सिंह चौहान बन गए। अगला प्रश्न है, एक लाख करोड़ के मार्केट कैप को पार करने वाली पहली टू व्हीलर कंपनी कौन सी बनी? तो आंसर होगा बजाज ऑटो। फिर है किस मौसम विज्ञान वेधशाला को शताब्दी मौसम वेधशाला का दर्जा मिला? तो आंसर होगा पटना, पटना मौसम विज्ञान वेधशाला को। फिर है रामेश्वरम हिंदी पत्रकारिता पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया किसे? एनडीटीवी के पत्रकार हैं ये, रविश रंजन चौहान इनका नाम है। फिर है एक जिला एक शिल्प अभियान शुरू किया अभी मध्य प्रदेश की सरकार ने। फिर बताओ देश का पहला रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम ये किस शहर में लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा हैदराबाद में। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने इसको लॉन्च किया ताकि वो अपनी सभी रिफाइनरियों में जो टरबाइन है उनको एक जगह से ही मॉनिटर कर सके, निगरानी कर सके। फिर है थोबल मल्टी पर्पज प्रोजेक्ट का उद्घाटन किस शहर में किया गया? गृह मंत्री हमारे जो अमित शाह हैं उन्होंने इसका उद्घाटन किया। एक तरह से ये डैम है, थोबल डैम, तो मणिपुर की कैपिटल इम्फाल में इसका उद्घाटन किया गया। हिमाचल प्रदेश में बागवानी का समर्थन करने के लिए भारत सरकार ने किसके साथ 10 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ। इसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। प्रेसिडेंट है मसात्सुको आसाकावा। बढ़ते हैं आगे। अच्छा हाँ, आगे बढ़ने से पहले मेरे को आपको बताना था, कल मैंने आप लोगों को कहा था कि हमने कुछ चेंजेस कर दिए जो मैंने आपको कल दिखाया भी था, जिसमें चार ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। क्योंकि आप में से कुछ कुछ स्टूडेंट्स की ये दिक्कत भी थी कि जो आंसर होते हैं वो क्वेश्चन के बिल्कुल सामने रख दो। जब अपन टेबल में इसको सॉल्व करते हैं तो बिल्कुल सामने रख दो, लेकिन जब लास्ट में मैं आपको शीट देता हूँ, अगर मैं आंसर ही आपको सामने रख के दे दूंगा तो फिर आप उसको सॉल्व करें ना करें क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि आंसर तो सामने लिखे हुए हैं, फिर आपने कहाँ दिमाग लगाया। इसलिए रैंडम सेट करने पड़ते हैं आंसर, और जो शीट आपको होमवर्क के लिए देते हैं वही दूसरे दिन हम सॉल्व करने रख लेते हैं।
तो आंसर तो ऊपर नीचे मैच द फॉलोइंग की तरह सेट करके आपको देते हैं, बस उसी को आगे सॉल्व करा देते हैं दूसरे दिन, इसलिए सामने नहीं रखते हैं। तो वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वो चार ऑप्शन के तरीके से उसको शुरू किया था। दूसरी कारण उसको ये भी था कि काफ़ी स्टूडेंट ने कहा था कि इंग्लिश में भी लेकर के आओ, तो यहाँ पे इस टेबल फॉर्मेट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इतने बड़े क्वेश्चन को शॉर्ट में लिखना। अब वहाँ पे इंग्लिश के लिए जगह ही नहीं बचती, हिंदी के लिए जगह नहीं है, इसलिए बिल्कुल शॉर्ट में लिखना पड़ता है। आप देखो ध्यान से, इसलिए मैंने कहा इंग्लिश वालों की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बल्कि काम तो मेरा बढ़ गया था, लेकिन फिर भी आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने कल मैसेजेस किए कि वो पुराना वाला फॉर्मेट ही ठीक था, वही तरीका ठीक था। तो ठीक है, हमें तो जिसमें आप अगर जिसमें आप अगर सहूलियत है तो हम वही वाला कंटिन्यू कर लेंगे। इसीलिए आज वापस से हम ये टेबल फॉर्मेट को स्टार्ट कर रहे हैं, बस आपको अच्छा लगना चाहिए। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस देखते हैं। पहला प्रश्न पूछ रहे हैं आपसे, 2020 का एजुत्चन पुरस्कार किसने जीता? तो आंसर होगा पॉल जाचेरिया ने, प्रसिद्ध मलयालम लेखक हैं ये। फिर है केरल सरकार का जेसी डैनियल पुरस्कार किसने जीता? तो आंसर होगा हरिहरन ने, ये मलयालम फिल्म निर्माता हैं। और जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2020 किसने जीता? तो आंसर होगा एस हरेश ने, ये मलयालम लेखक है। और daily current affairs वाले लेक्चर में ये तीनों नाम हमेशा मैं आपको एक साथ बताता हूं, तो इनको याद रखना। फिर है इरडाई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हैदराबाद में। इरडाई मतलब हो गया insurance regulatory and development authority of India, जिसके चेयरमैन है सुभाष चंद्र खूंटिया। और अभी इसकी सदस्य बनी थी एस एन राजेश्वरी, वैसे ये ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की सीएमडी है। फिर है द लास्ट क्वीन नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा चित्रा बनर्जी दिवाकरुनी ने। फिर है your best day is today नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा अनुपम खेर ने लिखा है। वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे ये कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 20 नवंबर को। फिर है वायतन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला? तो आंसर होगा रमेश पोखरियाल निशंक को, जो कि हमारे शिक्षा मंत्री हैं। फिर है Tata literature live life time achievement award 2020 award किसे मिला? तो आंसर होगा रस्किन बॉन्ड को। फिर बताओ वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक ट्रेस 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? 77 नंबर पर रहा भारत। इसमें टॉप पे रहा डेनमार्क और सबसे लास्ट में यानी कि 194 नंबर पर रहा नॉर्थ कोरिया, यानी कि रिश्वत का लेन देन सबसे ज्यादा है नॉर्थ कोरिया में। बढ़ते हैं आगे, डेज की बात करते हैं। वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे ये हम 2 अप्रैल को मनाते हैं। फिर अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, इंटरनेशनल माइंस अवेयरनेस डे, ये 4 अप्रैल को मनाया जाता है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस, national maritime day of India, ये हम 5 अप्रैल को मनाते हैं। और इसकी थीम थी sustainable shipping for a sustainable planet, स्थायी ग्रह के लिए सतत शिपिंग।
अच्छा देखो, ये तो नेशनल मैरीटाइम डे हो गया, एक वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी होता है, लेकिन वो फिक्स डे नहीं होता उसका कोई, वो सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाया जाता है वर्ल्ड मैरीटाइम डे। फिर अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, ये हमने पहली बार मनाया अभी 2020 में 5 अप्रैल को। फिर है इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे, ये 6 अप्रैल को मनाते हैं, और नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं 29 अगस्त को। फिर है वर्ल्ड हेल्थ डे, ये हम मनाते हैं 7 अप्रैल को, और इसकी थीम थी support nurses and midwives. Nurses से एक डे भी होता है इंटरनेशनल नर्स डे, जो 12 मई को मनाते हैं। फिर है विश्व होम्योपैथी दिवस, ये 10 अप्रैल को मनाया जाता है और इसकी थीम थी enhancing the scope of homeopathy in public health. फिर है राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, नेशनल सेफ मदरहुड डे, ये 11 अप्रैल को मनाया। फिर है अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष दिवस यानी international day of human space flight, ये हमने मनाया 12 अप्रैल को। फिर है पहला विश्व चगास दिवस, वर्ल्ड चगास डिजीज डे, पहली बार मनाया हमने 14 अप्रैल को। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइए और देखिए कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।